इस क्रिम को सिर्फ दो बार लगा लो आपके जिद्धी दाथ खाज कुझली की समस्था जड़ से समाप्त हो जाएगी अश्कार मित्रों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूटीब चैनल में आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कैसी होम रेमेडी लिगा हूँ जिसके इस्तमाल से आपके जिद्धी दाथ खाज कुझली की समस्था जड़ से समाप्त हो जागी तो दोस्तों वीडियो को स्टार्टिंग से लिए करें आपसे मेरी च्छोटी जिद्धी यदि अगर आप हमारे चैनल बिना हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में लगे पहले अकन को दुबाएं ताकि आपको ऐसी लेटिस वीडियो की जहनकारी सबसे पहले मिल सके दोस्तों दाथ खाज खजली की समस्या आज की डेटि में हर एक व्यक्ति के साथ देखी जाना लगी है और यहाँ परेशानी हर एक मौसम में देखी जाती है चाहें सर्दियों चाहें गर्मियों जैसे कि आप सभी को पता हुआ सर्दियों में आदे गीले सुखी कपड़े अक्सर लोग चिंती तोकर के तरह मेंकर तरह तरह के केमिकल प्रोडक्ट का इस्तमाल करते हैं क्रीम लगाते हैं जो कि उनके फंगल इंफेक्शन को कुछ समय ते लिए ठीक करते थे परन्तु जब विल उन दवाई को लगाना छोड़ देते हैं तो उनके फंगल और एंटी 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 गुड़ पायाते हैं जो कि दोस्तों आपके फंगल इंफेक्शन से तुरंती राध दिलाते हैं और आपके दार्प खाज मिलीगाले स्कीन को पहले जब बनाते हैं तो आपको एक चमच के तकरीवर ले लेना है हमारा यह डिटॉल अब आपको इस जो कि दोस्तों आपके फंगल इंफेक्शन से तुरंत राध दे रहता है साथी साथ आपके स्कीन को पहले जैसे बनाता है और दोस्तों आपके जलने के निसान को भी जड़ से समाप्त करता है तोस्तों आपको इतनी सी मात्रा में ले लेना है हिंग इंगे का तेल दोस्तों के लेना है यह अलओगेडा जेलग एलओगेडा जयल में दोस्तों वायटीमिन E वायटामिन ए सी आपकछिमेडे की ऐसे बनाते हैं आपके चेहिता चाहिए जूरी बाल्ऌिका यह आपके बे जान, बालों में एक नई जान उपलब्त कहता है। जिससे कि ये दोस्तो, आपके बालों को अच्छा बनाता है। साथ इसाद इसाद आपके फंगल इंप्रेक्शन से तुरंदी रहात दिलाता है और आपके फंगल इंफेक्सिन की समस्य को जड़ से समाप करता है तो आपको इन सभी चीज़ को अच्छे परकार से चला ले नहीं है तो अम मैं आपको उता था हूँ कि कैसे आपको इस नुश्के को लगाना है ध्यान से सुने के दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी इसकिप ना कीज़ेगा तो सबसे पहले आपको अपनी स्किन को साफ पानी से दूलेना है फिर आपको इस नुश्के के लिए ना और अपने फंगल इंटरक्सिन वाले अरिया पे कुछ इस परकार से लगा लेना है कुछ इस परकार से लगा लेने के बाद दोस्तों आपको केवल आदे गंटे तक इसे यूँ ही लगे छोड़ दिने के बाद आप देखेंगे आपके जिद्धी दाग खाज खुझली की समस्या जड़ से समाप तोची है और आपको इस दिन पहले जैसे दिखाए दिन लगे यदि अगर आप इस रेमेडी को सिर्फ और सिर्फ एक दिन में दो बार इस्तिमाल करते हैं आप देखेंगे आपके जिद्धी दाग खाज खुझली की समस्या अभी की अभी एक दिन में समाप तोची है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस्तितन हैई उमिद्काता को आपको मारी वीडियो पसदने अगर वीडियो पसंद नहीं वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और आपको कोई फैमिली फ्रेंट से में भी तरी इस पर इसाने से ज़िए जो रहुन भाई को साथ भी बड़ सब्सक्राइब फेस्बूस शेयर किये धन्यवाद